हेलो नो वश्कार दोस्तों आज हम लोग बहुत ही महत पूर टॉपिक क्या फिलिप्स कर्व और मिल्टन फ्रीडबैन का कॉंसेप्ट एक मिनट के अंतरगत देखेंगे इससे फैक्च्वल गिविशन कैसे बनते हैं दोस्तों फिलिप्स कर्व के अनुसार किसी भी देश में अगर इन्फलेशन अपनी पीक पर होगा यानि मुद्रा इस्पिती अपनी पीक पर होगा तो उस देश में बेरोजगारी उतनी ही नियूनतम होगी यानि जिस देश में मुद्रा इस्पिती अपनी चरम पर इन्फलेशन और अनिम्प्लाइमेंट मतलब क्या होता है अनिम्प्लाइमेंट मतलब बेरोजगारी इन्फलेशन मतलब मुद्रायस्पिती यानि इन्होंने कहा कि किसी देश में अगर मुद्रायस्पिती है तो मुद्रायस्पिती अगर बहुत अधिक है तो उस देश में बे फिलिप्स कर्व कहा जा सकता है कि हाँ कुछ समय के लिए यह बात सही है कि किसी देश में अगर मुद्रा इस्पिती है तो उस देश में बेरोजगारी कम होगी लेकिन अगर लॉंग टर्म में देखा जाए यानी LRPC मिल्टन फ्रीडमेन के अनुसार किसी भी देश में एक नि SRPC की बात करी और अगर बात की जाए कि SRPC की बात किस ने करी तो आपके फिलिप्स कर्वने फिलिप्स कर्वने इस अधारणा को सन 1958 में दिया था थैंक्यू क्लास कर्का क्यू कर्वने का मिल्यब दो आो खंगर पार बात किसी शतान के अप झाली है है मुआ